नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 4 दिसंबर, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। देश के सबसे बड़े शयन मुद्रा में Buddha प्रतिमा का हुआ अनावरण। इन 10 सेंटरों पर नहीं होंगे दूसरे फेज के शिक्षक भर्ती परीक्षा के आयोजन। चुनावी राज्यों में BJP की जीत पर Bihar में BJP कार्यकर्ताओं में मना जश्न। जब ट्रेन में खो जाए आपका जरूरी सामान तो करें ये काम। वर्ल्ड कप फाइनल में मिली हार के लिए बीसीसीआई के सामने हुई द्रविड़ रोहित की पेशी। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Forest Guard के 540 पदों पर निकली भर्ती। कर्नाटक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की ओर से Forest Guard के 540 रिक्त पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वह लोग जो उसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह ऑफिशियल वेबसाइट aranya.gov.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्थान से 12वीं, आईटीआई, पीयूसी संबंधित क्षेत्र में डिप्लोमा आदि किया होना चाहिए। वहीं इसके अलावा अभ्यर्थी की न्यूनतम आयु 18 वर्ष एवं अधिकतम आयु 27 वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इससे जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए इच्छुक उम्मीदवार एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। ATM से पैसे निकालने समय क्या करे और क्या ना करे। Bihar सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा आईपीआरडी के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि ATM से पैसे निकालते समय हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, जिसके अनुसार हमें ATM से पैसे निकालते समय दूसरे हाथ से कीपैड को ढककर रखना चाहिए। इसके अलावा ट्रांजैक्शन की रसीद को फाड़ दे या सावधानी से रखे। ट्रांजैक्शन से पहले आसपास स्पाई कैमरा चेक करें। ATM का प्रयोग करते समय ATM कार्ड स्लॉट को चेक कर ले कि कहीं स्किमर मशीन तो नहीं लगा है। कीपैड मैनिपुलेशन से सावधान रहे और बैंक के ट्रांजैक्शन अलर्ट को जरूर सब्सक्राइब करें। वहीं इस दौरान जो काम नहीं करना है उसके अंतर्गत कभी भी ATM कार्ड पर अपना पिन नंबर न लिखे, पिन नंबर या कार्ड डिटेल्स शेयर न करें। कार्ड की डिटेल्स मांगने वाले मेल, एसएमएस या कॉल का जवाब न दे और पिन के रूप में कभी भी अपने जन्मदिन डेट का उपयोग न करें। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र के बारे में। श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र Patna Bihar भारत में एक विज्ञान संग्रहालय है जिसका नाम Bihar के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिन्हा के नाम पर रखा गया था। इसका उद्घाटन 14 अप्रैल 1978 को शिक्षा मंत्री श्री ठाकुर प्रसाद सिंह ने किया था। श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त निकाय राष्ट्रीय विज्ञान संग्रहालय परिषद की एक इकाई बनाता है। यह गांधी मैदान के दक्षिण पश्चिमी कोने में स्थित है। विज्ञान केंद्र जनता विशेषकर छात्रों के लाभ के लिए स्थापित किया गया है। विज्ञान में गतिविधियों के माध्यम से आलोचनात्मक सोच को बढ़ावा देने के लिए एक नया इनोवेशन हब भी स्थापित किया गया है। यहाँ थ्री डी प्रिंटिंग, ब्रॉडबैंड इंटरनेट सुविधाओं के साथ साथ उन्नत प्रयोगशालाएं जैसे विभिन्न सुविधाएं उपलब्ध है। यह पूरे Bihar राज्य का पहला क्षेत्रीय स्तर का विज्ञान केंद्र है। इस विज्ञान केंद्र में आपको कई अद्भुत चीजें देखने को मिलेंगी। अंदर की तरफ आपको मनोरंजन से भरपूर खेलों की लुत्फ उठाने का मौका मिलेगा।
Bihar में इस दिन से 400 ई बसों का होगा परिचालन। 400 इलेक्ट्रिक बसों का परिचालन जल्द ही राज्य में वायु प्रदूषण नियंत्रण के लिए शुरू होने वाला है, ताकि बढ़ते वायु प्रदूषण को रोका जा सके। इन इलेक्ट्रिक बसों का किराया भी कम लगेगा। बता दें कि Bihar को ये 400 इलेक्ट्रिक बसें केंद्रीय सरकार के पीएम ई बस योजना के तहत दी जाएगी। Bihar में ये इलेक्ट्रिक बसें आगामी वर्ष में मार्च के महीने से आनी शुरू हो जाएगी। फिर विभिन्न राज्यों में फेज वाइज इन बसों को पहुंचाया जाएगा। कुल तीस हजार यात्री इस ई बस का फायदा प्रत्येक दिन उठा सकेंगे। साथ ही साथ प्रदेश में करीब दो हजार लोगों को इससे रोजगार मिलने की उम्मीद भी है। जब ट्रेन में खो जाए आपका जरूरी सामान तो करें ये काम। कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि ट्रेन में सफर करने के दौरान हम अपनी जरूरी चीज को वहीं छोड़ देते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अगर आपका कोई सामान ट्रेन में छूट जाता है तो रेलवे आपके जरूरी सामानों का क्या करता है और आप इसे वापस कैसे पा सकते हैं? अगर नहीं तो हम आपको बता दें कि अगर आपका कोई ज़रूरी सामान ट्रेन में छूट जाता है तो आपसे बहुत ही आसानी से वापस पा सकते हैं। मालूम हो कि किसी भी ट्रेन की आखिरी गंतव्य स्टेशन पर रेलवे सुरक्षा बल के एक प्रतिनिधि के साथ स्टेशन स्टाफ द्वारा सावधानी पूर्वक जांच की जाती है और अगर किसी यात्री की कोई संपत्ति मिलती है तो वह उसे स्टेशन मास्टर के पास जमा कर दिया जाता है। ऐसे में अगर कोई व्यक्ति अपनी संपत्ति का दावा करता है और स्टेशन मास्टर को संतुष्टि हो जाती है तो उस व्यक्ति को वह सामान लौटा दिया जाता है। इस दौरान दावेदार का पूरा पता खोई हुई संपत्ति के रजिस्टर में दर्ज किया जाता है और साथ ही वस्तु की प्राप्ति के टोकन के रूप में उसका हस्ताक्षर भी लिया जाता। इसके अलावा रेलवे का यह भी मानना है कि स्टेशन मास्टर खुद खोई हुई संपत्ति को उसके असली मालिक तक पहुंचाने के लिए हर संभव प्रयास करे। वहीं अगर किसी व्यक्ति का दावा झूठा लगता है तो उसे मामले को डिविजनल कमर्शियल सुप्रिंटेंडेंट के पास भेजा जाता है, जहां मामले की छानबीन होने के बाद सामान को वापस लौटाया जाता है। KK Pathak का तोहफा, फर्राटे भरे आसानी से स्कूल पहुंचेगी महिला शिक्षिका। Bihar के शिक्षा व्यवस्था में लगातार सुधार करने के प्रयास में KK Pathak लगे हुए हैं। शिक्षा व्यवस्था का संचालन राज्य के हर कोने में सही ढंग से हो सके, इसके लिए वे स्वयं निरीक्षण के लिए भी पहुंच रहे हैं। जिस विद्यालय में जिस तरह की कमी या लापरवाही बरती जा रही उसे सुधारने के प्रयास भी किए जा रहे हैं। निरीक्षण के दौरान नवनियुक्त महिला शिक्षकों ने अनुरोध किया कि उन्हें दो पहिया वाहन चलाने का प्रशिक्षण भी दिया जाए। महिला शिक्षकों की इस मांग पर शिक्षा विभाग द्वारा फैसला भी लिया जा चुका है, जहाँ प्रदेश सरकार इन्हें स्कूटी चलाने के प्रशिक्षण देगी ताकि वे सही समय पर विद्यालय पहुंच सके और जिम्मेदारियां का निर्वहन अच्छे तरीके से कर सके। देश के सबसे बड़े शयन मुद्रा में Buddha प्रतिमा का हुआ अनावरण। बीते दिन रविवार को बौद्धों के थेरवाद और महायान परंपरा के संघ नायकों द्वारा संयुक्त रूप से देश के सबसे बड़े शयन मुद्रा में Buddha इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन द्वारा वियतनाम के दानदाताओं के सहयोग से बनी भगवान Buddha की प्रतिमा का अनावरण किया गया। उसके बाद पुष्प वर्षा और आतिशबाजी कर खुशी का इजहार किया गया। वहीं इस दौरान उपस्थित अन्य बौद्ध भिक्षुओं द्वारा सूत पाठ किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शयन मुद्रा में बनी भगवान Buddha की प्रतिमा 100 फीट लंबी, 31 फीट ऊंची और 24 फीट चौड़ी है, जो कि गया बोध गया नदी तटीय मिशन के भवन के छत पर स्थापित की गई है। इस प्रतिमा का निर्माण कार्य जनवरी 2020 में कोलकाता में शुरू किया गया था। मालूम हो कि यह प्रतिमा पूरी तरीके से फाइबर ग्लास से बनाई गई है और उसके ऊपर स्वर्ण लेप का पेंट लगाया गया है। इसके निर्माण कार्य में लगभग 10 लाख रुपए की खर्च आई है।
इन 10 सेंटरों पर नहीं होंगे दूसरे फेज के शिक्षक भर्ती परीक्षा के आयोजन। Bihar सरकार द्वारा अब तक 1.2 लाख शिक्षकों की नियुक्ति पहले फेज में की जा चुकी है। अब दूसरे फेज के परीक्षा का आयोजन होना बाकी है। यह परीक्षा भी इसी महीने में ली जाएगी। दूसरे फेज के शिक्षक भर्ती परीक्षा का आयोजन 7 से 15 दिसंबर के बीच होना है। बता दें कि कुल 1.20 लाख शिक्षकों की नियुक्ति कक्षा 1 से 12 तक प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय, उच्च प्राथमिक विद्यालय और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए की जानी है। ऐसे में दोनों फेज के शिक्षकों को मिलाकर नवनियुक्त शिक्षकों की संख्या लगभग छह लाख से भी अधिक होगी। मिली जानकारी के अनुसार प्रदेश के कुल 10 जिलों में परीक्षा केंद्र नहीं रखे जाएंगे। इन 10 जिलों में अरवल, sheohar, गया, शेखपुरा, भभुआ, kishanganj, अररिया, madhepura और सुपौल शामिल है। 14 दिसंबर से पहले आधार से जुड़ा ये जरूरी काम करे पूरा। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो यह खबर आपके लिए बेहद जरूरी है। बता दें कि UIDAI की तरफ से आधार कार्ड को लेकर एक जरूरी सूचना जारी की गई है, जिसके तहत अगर आपने अपना आधार कार्ड 10 साल पहले बनवाया है तो आपको अपने आधार कार्ड को अनिवार्य रूप से अपडेट कर लेना चाहिए। मालूम हो कि इस कार्य को करने के लिए UIDAI के द्वारा सभी आधार उपभोक्ताओं को 14 दिसंबर तक का समय दिया गया है, क्योंकि अगर आप 14 दिसंबर के बाद अपना आधार कार्ड अपडेट करवाते हैं तो उसको लिए आपको चार्ज देना होगा जो कि पचास रुपए होगा। ऐसे में अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो अपना आधार कार्ड अपडेट करवाने के लिए कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना चाहते तो आप 14 दिसंबर 2023 तक अपना आधार कार्ड अपडेट जरूर करवा लें। बता दें कि आधार कार्ड को अपडेट करवाने के लिए उपभोक्ताओं को अपना demographic data, address, date of birth, mobile number आदि जैसी जरूरी जानकारी देनी होगी। आप आधार कार्ड को आधार सेंटर पर जाकर या फिर खुद से UIDAI की आधिकारिक website my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in पर जाकर अपडेट कर सकते हैं। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे विनोद बिहारी वर्मा के बारे में। विनोद बिहारी वर्मा एक मैथिली लेखक विनोद बिहारी वर्मा एक मैथिली लेखक और सैन्य चिकित्सक थे। उन्हें मैथिली कर्ण कायस्थक पंजिक सर्वेक्षण, प्राचीन वंशावली चार्ट पर उनके काम, जिन्हें पंजस के नाम से जाना जाता है, के साथ साथ मिथिला क्षेत्र के ग्रामीण गरीबों के चित्रण के लिए जाना जाता है। उन्होंने भारतीय सेना में एक चिकित्सा अधिकारी के रूप में, एक डेंटल कॉलेज में व्याख्याता के रूप में और एक निजी चिकित्सा व्यवसायी के रूप में काम किया। उन्होंने एक साथ स्वतंत्र प्रकाशन और पत्रिकाओं मिथिला मिहिर और कर्णामृत के माध्यम से अपने साहित्यिक करियर को आगे बढ़ाया। उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के दौरान वर्मा भारतीय सेना में शामिल हो गए। उन्होंने 1990 में सक्रिय सेना सेवा से शीघ्र सेवानिवृत्ति ले ली। उन्होंने कई अन्य मैथिली पत्रिकाओं में नियमित रूप से योगदान देना शुरू कर दिया। कबीर सिंह पर मनोज बाजपेयी का बयान वायरल। Bihar के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता मनोज बाजपेयी के द्वारा संदीप रेड्डी वांगा की सुपरहिट फिल्म कबीर सिंह को लेकर एक बयान दिया गया जो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। बता दें कि एक बातचीत के दौरान मनोज बाजपेयी के द्वारा संदीप रेड्डी वांगा की कबीर सिंह को संबोधित करते हुए कहा गया था कि मेरे लिए कबीर सिंह समाज का हिस्सा है, आप इसे वैसे ही लेना चाहते हैं जैसे यह है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसे इसे इस तरह से नहीं लेना चाहेंगे जैसा यह है तो इसे न देखें। जिस पल आप इस पर अपनी नैतिकता का बोझ डालना चाहते हैं तो समाज के अन्य सभी वर्गों के लिए तैयार रहे जो उंगली उठाएंगे और अन्य सामग्रियों को सेंसर करने का प्रयास करेंगे जो उनकी नैतिकता और उनके अनुसार नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि इन सबके बीच सवाल यह उठता है कि आप क्या इसके लिए तैयार हैं।
ऐसे फिल्मों को बंद करना बेकार की कवायद है। अगर आप एक कबीर सिंह को बंद कर देते हैं तो 50 अन्य फिल्में होंगी जिनसे आप सहमत होंगे और अन्य वर्ग इससे असहमत नहीं होंगे। उन पर अपनी नैतिकता का बोझ आ जाएगा और विशेष सेंसर करना शुरू कर देंगे। वे थिएटर पर पथराव करना शुरू कर देंगे क्योंकि जिन फिल्मों से वे सहमत नहीं हैं उन्हें वहां दिखाया जा रहा। तो ऐसे समय में जहां आप चाहते हैं कि फिल्में सभी के लिए दिखाई जाए, आप इसकी आलोचना कर सकते हैं। जब आप इसे लिख रहे हो तो आप इस चरित्र की आलोचना कर सकते हैं, आप अपना दृष्टिकोण लिख सकते हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं कर सकते कि ऐसी फिल्में ही ना बनाई जाए। बीपीएल परिवार के सदस्य की मृत्यु पर अंत्येष्टि क्रिया हेतु ऐसे पाए अनुदान। Bihar सरकार के समाज कल्याण विभाग के द्वारा आईपीआरडी Bihar के तहत पोस्ट कर यह जानकारी दी गई है कि राज्य के किसी भी उम्र के बीपीएल परिवार के सदस्य की मृत्यु की स्थिति में अंत्येष्टि क्रिया हेतु उनके आश्रित या निकटस्थ संबंधी को कबीर अंत्येष्टि अनुदान योजना अंतर्गत राज्य सरकार की ओर से अनुदान उपलब्ध करवाया जाता है। बता दें कि इस अनुदान के रूप में सरकार की ओर से तीन हजार रुपए दिए जाते हैं। वहीं इस अनुदान को पाने के लिए मृतक के उम्र सीमा का कोई बंधन नहीं है। प्रत्येक मामले में अनुदान के लिए पात्र वैसे आश्रित ही होंगे जो Bihar राज्य के निवासी हो या आवेदन की तिथि से कम से कम 10 वर्ष पूर्व से राज्य में रह रहे हों। अगर आप आवेदन तथा स्वीकृति की प्रक्रिया की बात करें तो विहित प्रपत्र में या वार्ड पार्षद को आवेदन दिया जाता है। प्रपत्र उपलब्ध नहीं रहने की स्थिति में सादे कागज पर आवेदन सभी आवश्यक विवरण के साथ दिया जा सकता है। आवेदन संबंधित मुखिया वार्ड कमिश्नर द्वारा स्वीकृत किया जाता है। सभी पंचायत के खातों में पांच अनुदान के तहत भुगतान हेतु पंद्रह हजार रूपए अग्रिम रखी जाती है ताकि लाभुकों को तुरंत भुगतान किया जा सके। नगर पंचायत में तीस हजार, नगर परिषद में साठ हजार तथा नगर निगम में नब्बे हजार अग्रिम राशि रखने की व्यवस्था है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अपने जिला के सहायक निदेशक, जिला सामाजिक सुरक्षा कोषांग या अनुमंडल स्थित बुनियाद केंद्र या संबंधित प्रखंड विकास पदाधिकारी से कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो छह दो पर भी संपर्क किया जा सकता है। 6 December से Bihar में बारिश के आसार। Bihar में एक बार फिर से मौसम पलटी मारने वाला है। इस दफे कुछ हिस्सों में नहीं बल्कि पूरे Bihar में बारिश हो सकती है। Patna मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक अगले 24 घंटों में Bihar का मौसम शुष्क रहेगा। कुछ जगहों पर हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा देखने को मिल सकता है। धुंध करीब करीब हर जिले में सुबह के समय दिखेगी, लेकिन 6 December को Bihar का मौसम बदलने के आसार है। इस दिन Patna, गया, nalanda, नवादा, शेखपुरा, बेगूसराय, लखीसराय, jehanabad, भागलपुर, बांका, जमुई, munger, khagaria, सुपौल, अररिया, kishanganj, madhepura, सहरसा, katihar, पूर्णिया, sitamarhi, sheohar, दरभंगा, vaishali, muzaffarpur, मधुबनी और samastipur की एक या दो जगहों पर बारिश का पूर्वानुमान जारी किया गया है। वहीं इसके अगले दिन 7 December को Patna मौसम विज्ञान केंद्र ने पूरे Bihar में बारिश का अलर्ट जारी किया है। इस अलर्ट के मुताबिक राज्य के सभी जिलों के एक या दो स्थानों पर बारिश की संभावना है। हालांकि मौसम के एक्सपर्ट पहले ही बता चुके हैं कि इस बार ठंड कम पड़ेगी और शीतलहर के दिन भी कम ही होंगे।
साइबर अपराध के होते हैं इतने प्रकार। इन दिनों साइबर अपराध से जुड़े कई मामले सामने आते रहते हैं। ऐसे में इनसे बचने के लिए साइबर केंद्र के द्वारा कई अहम कदम उठाए भी जा रहे हैं और आए दिन साइबर अपराध से जुड़े अपराधियों की गिरफ्तारी की जा रही है। कंप्यूटर, मोबाइल नेटवर्क, डिवाइस या इंटरनेट के माध्यम से होने वाले अपराध साइबर अपराध कहलाते हैं, जिनमें ATM card, net banking, PhonePe, Paytm, Google Pay से होने वाले फ्रॉड, सोशल अकाउंट पर किसी की इमेज बदलना आदि शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साइबर अपराध के कई प्रकार होते हैं। इस बारे में आईपीआरडी Bihar के द्वारा पोस्ट शेयर कर जानकारी दी गई है, जिसके तहत फिशिंग, मेल फ्रॉड, पहचान की चोरी, ऑनलाइन फ्रॉड, डेटा उल्लंघन, बैंकिंग और भुगतान संबंधी धोखाधड़ी, बिजनेस ईमेल समझौता, क्रिप्टो जैकिंग, अवैध वस्तुओं को ऑनलाइन बेचना और बाल अश्लीलता की मांग करना, निर्माण करना या अपने पास रखना है। बता दें कि लॉटरी या पुरस्कार जीतने के लालच देने वाले मैसेजों से बचकर रहें। अरिजीत सिंह का Patna में होने वाला कॉन्सर्ट हुआ रद्द। बॉलीवुड के मशहूर सिंगर अरिजीत सिंह का 10 दिसंबर को Bihar की राजधानी Patna के गांधी मैदान में होने वाले कॉन्सर्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे फैंस के लिए बुरी खबर है। बता दें कि अब अरिजीत सिंह का यह कॉन्सर्ट रद्द कर दिया गया है और उसके पीछे का कारण वीवीआईपी मूवमेंट बताया जा रहा है। ऐसे में अब जल्द ही इस कॉन्सर्ट को लेकर नई डेट की अनाउंसमेंट की जाएगी। हालांकि यह उम्मीद की जा रही है कि नए साल का आगाज अरिजीत सिंह की जादुई आवाज के साथ हो सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दस दिसंबर को Patna में गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में Bihar सहित पूर्वी राज्यों के विकास पर मंचन होगा, जिसमें Bihar, झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के मुख्यमंत्री शामिल होंगे। वहीं दूसरी ओर अरिजीत सिंह के कॉन्सर्ट में भी भारी भीड़ होने की संभावना थी। ऐसे में दर्शकों के सेफ्टी और सिक्योरिटी को लेकर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यह फैसला लिया गया है। KK Pathak के खिलाफ भाजपा ने खोला मोर्चा। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak को लेकर महागठबंधन सरकार की सहयोगी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से उच्च शिक्षा निदेशक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षा निदेशक द्वारा जारी आदेशों को वापस लेने की मांग की गई है। बता दें कि यह मांग बीते दिन पार्टी की राज्य परिषद की बैठक में KK Pathak द्वारा दिए गए आदेशों के खिलाफ प्रस्ताव पारित कर किया गया। इस बैठक की अध्यक्षता संजय कुमार और प्रभात कुमार पांडे के द्वारा संयुक्त रूप से की गई थी। उनका कहना है कि वेतन आदि पर रोक लगाना शिक्षा विभाग के अफसर की तानाशाही को प्रकट करता है। इसके अलावा महासंघ के अध्यक्ष प्रोफेसर कन्हैया बहादुर सिंह का पेंशन रोकना सदन के विशेष अधिकार के हनन का भी मामला है। चुनावी राज्यों में BJP की जीत पर Bihar में BJP कार्यकर्ताओं में मना जश्न। चुनावी राज्यों में BJP के जीत को देख BJP पार्टी कार्यालय में काफी खुशी का माहौल देखा जा रहा। जीत के जश्न में BJP कार्यकर्ता और नेता लगातार नरेंद्र मोदी के नारे लगा रहे हैं और खुशी में नाच गाने व ढोल नगाड़ों का दौर जारी है। एक दूसरे का मुंह मीठा करवाकर आपस में एक दूसरे को जीत की बधाई दे रहे। इस जश्न के माहौल में महिला कार्यकर्ताओं के बीच भी काफी खुशी का माहौल है। उनका कहना है कि नरेंद्र मोदी महिलाओं को आत्मनिर्भर बना रहे हैं, इसलिए देश की महिलाओं को उन्हें चुनना है। वहीं Bihar BJP महिला मोर्चा के अध्यक्ष धर्मशिला गुप्ता द्वारा कहा गया कि यह जीत महिलाओं की जीत है। कहीं न कहीं देश की जनता ने माना है कि सरकार लगातार गरीब के कल्याण के लिए काम कर रही, साथ ही महिलाओं को आगे बढ़ा रही है।
तीन राज्य के चुनाव के रिजल्ट को लेकर कांग्रेस को जदयू ने घेरा। तीन राज्य के चुनाव के रिजल्ट आने के बाद इंडिया गठबंधन की सहयोगी पार्टी जदयू के द्वारा कांग्रेस को घेरने का काम किया गया है। महासचिव निखिल मंडल के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा गया है कि इंडिया गठबंधन को अब आदरणीय श्री नीतीश कुमार जी के अनुसार चलना चाहिए। कांग्रेस पांच राज्यों के चुनाव में व्यस्त होने की वजह से इंडिया गठबंधन पर ध्यान नहीं दे पा रही थी। अब तो कांग्रेस चुनाव भी लड़ ली, रिजल्ट भी सामने है। याद रहे, नीतीश कुमार जी इंडिया गठबंधन के सूत्रधार हैं, वही इस नैया को पार करा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में BJP को जीत मिली है, वहीं सिर्फ तेलंगाना में कांग्रेस को जीत मिली है। चुनावी राज्यों में BJP की बढ़त को देख सम्राट चौधरी ने कही ये बात। अच्छे चुनावी नतीजों को लेकर BJP में काफी खुशी का माहौल है। Bihar में भी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में BJP के जीत का जश्न मनाया जा रहा है। इस मौके पर Bihar BJP के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी का बयान सामने आया। उन्होंने कहा है कि एमपी, राजस्थान और छत्तीसगढ़ सिर्फ झांकी है, Bihar अभी बाकी है। बता दें कि बीते दिनों चार राज्यों में विधानसभा चुनाव की मतगणना हुई, वहीं मेघालय में आज से चुनाव की मतगणना शुरू होगी। BJP के बढ़त को देख BJP कार्यालय में पार्टी के कई कार्यकर्ता और नेता जश्न मना रहे हैं। इस मौके पर सम्राट चौधरी द्वारा कहा गया कि Bihar के साथ साथ अब पूरा देश नरेंद्र मोदी की गारंटी को जानता है। मोदी की गारंटी फिक्स है और पूरा देश किसी और की गारंटी को नहीं जानता। राहुल गांधी ने तीन राज्यों में मिली हार को स्वीकारा। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस को मिली हार के बाद एक तरफ जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा BJP की जीत पर वहां की जनता को नमन किया गया, तो वहीं दूसरी ओर राहुल गांधी के द्वारा अपनी हार को स्वीकार करते हुए अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर जनता के फैसले को स्वीकार करने की बात कही गई है। राहुल गांधी के द्वारा कहा गया कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान का जनादेश हम विनम्रतापूर्वक स्वीकार करते हैं। विचारधारा की लड़ाई जारी रहेगी। तेलंगाना के लोगों को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। प्रजालू तेलंगाना बनाने का वादा हम जरूर पूरा करेंगे। सभी कार्यकर्ताओं को उनकी मेहनत और समर्थन के लिए दिल से शुक्रिया। वहीं प्रियंका गांधी ने कहा है कि तेलंगाना की जनता ने इतिहास रचते हुए कांग्रेस पार्टी के पक्ष में जनादेश दिया है। यह प्रजाला तेलंगाना की जीत है। यह प्रदेश की जनता और कांग्रेस पार्टी के एक कार्यकर्ता की जीत है। तेलंगाना की जनता को तहे दिल से धन्यवाद। कांग्रेस पार्टी तेलंगाना में शांति, समृद्धि और प्रगति के लिए संकल्पबद्ध है। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की जनता ने कांग्रेस पार्टी को विपक्ष की भूमिका सौंपी है। जनता का फैसला सिर माथे पर। जय हिंद। वर्ल्ड कप फाइनल में मिली हार के बाद बीसीसीआई के सामने हुई द्रविड़ रोहित की पेशी। वर्ल्ड कप फाइनल में ऑस्ट्रेलिया से भारत को मिली हार के बाद बीसीसीआई के सामने टीम इंडिया के हेड कोच राहुल द्रविड़ और कप्तान रोहित शर्मा की पेशी हुई। बता दें कि रिपोर्ट्स के अनुसार राहुल द्रविड़ के द्वारा खिताबी मुकाबले में मिली हार के लिए अहमदाबाद के पिच को कसूरवार ठहराया गया है। उन्होंने कहा कि पिच से उस तरह का टर्न प्राप्त नहीं हुआ जैसी टीम मैनेजमेंट के द्वारा उम्मीद की गई थी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस फाइनल मैच के दौरान भारत का बैटिंग ऑर्डर ताश के पत्तों की तरह बिखर गया था और पूरी टीम दो सौ चालीस रन पर ढेर हो गई थी। मालूम हो कि ट्रेविस हेड और मार्नस लाबुशेन के द्वारा शानदार बल्लेबाजी करते हुए टीम इंडिया का वर्ल्ड कप जीतने का सपना चकनाचूर कर दिया गया था।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। गोवा के मारगांव के अगस्टिनो लॉरेंसो ने 1860 में पेरिस विश्वविद्यालय से रसायन विज्ञान में डॉक्टरेट की उपाधि ली या विदेशी विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट की उपाधि लेने वाले पहले भारतीय बने। इतिहासकार रमेश चंद्र मजूमदार का अठारह सौ अट्ठासी में जन्म हुआ। भारत और नेपाल के बीच उन्नीस सौ उनसठ में गंडक सिंचाई एवं विद्युत परियोजना पर हस्ताक्षर हुआ। भारतीय नौसेना ने उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान नौसेना और कराची पर हमला किया। अशोक गहलोत दो हज़ार तीन में विधानसभा क्षेत्र से बारहवीं राजस्थान विधानसभा के लिए निर्वाचित हुए। प्रसिद्ध साहित्यकारों में से एक विद्याभूषण विभू का जन्म अठारह सौ बानवे में हुआ। प्रसिद्ध साहित्यकारों में से एक विद्याभूषण विभू का जन्म अठारह सौ बानवे में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय भौतिक वैज्ञानिक श्रीनिवास कृष्णन का जन्म अठारह सौ अंठानवे में हुआ। भारत के आठवें राष्ट्रपति रामस्वामी वेंकटरमन का जन्म उन्नीस सौ दस में हुआ। हिंदी सिनेमा के अभिनेता मोतीलाल का जन्म उन्नीस सौ दस में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय महिला खिलाड़ी सुनीता रानी का जन्म उन्नीस सौ उन्यासी में हुआ। भारत के बारहवें प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल का जन्म उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ। हिंदी में शिष्ट हास्य लिखने वाले कलाकारों में अग्रणी लेखक अन्नपूर्णानंद का निधन उन्नीस सौ बासठ में हुआ। आज के दिन को भारतीय नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। व्हाट्सएप ने प्राइवेसी को लेकर जारी किया नया फीचर। व्हाट्सएप ने एक नया फीचर जारी किया है जो आपकी प्राइवेसी को पहले से और बेहतर बनाता है। बता दें कि नए अपडेट में कंपनी ने यूजर्स को एक सुविधा ये दी है कि वे अपने लॉक्ड फोल्डर को व्हाट्सएप के सर्च बार में पासवर्ड डालकर एक्सेस कर सकते हैं, यानी लॉक्ड चैट फोल्डर अभी की तरह टॉप में नहीं दिखाई देगा। आप इसे एक तरीके से हाइड कर पाएंगे। इसके अलावा अब आपको किसी चैट को लॉक करने के लिए हर बार प्रोफाइल में जाने की जरूरत नहीं है। अब आप बाहर से ही चैट को देर तक प्रेस कर ये काम कर सकते हैं। अपने सीक्रेट चैट्स को छिपाने के लिए आपको लॉक्ड फोल्डर में जाना होगा। यहाँ आपको राइट साइड में तीन डॉट दिखेंगे, जिसमें से एक option hide chat lock folder का होगा। जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे आपकी लॉक्ड चैट्स व्हाट्सएप से गायब हो जाएगी। इन्हें एक्सेस करने के लिए आपको सर्च बार अपना पासवर्ड दर्ज करना होगा। वायरल में आज हम बात करेंगे भारत में कुदरत के प्रकोप के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे भारत में कुदरत के प्रकोप के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि दावा किया जा रहा है कि भारत में कुदरत का प्रकोप बारह जिले खत्म हो गए, पचास हजार घर नष्ट हुए हैं। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा पूर्णतः फर्जी है, ऐसी कोई प्राकृतिक आपदा नहीं आई है। जेईई एडवांस के आवेदन शुल्क में हुई इतनी बढ़ोतरी, पूरे तीन सौ रुपए तक की वृद्धि जेईई एडवांस के आवेदन शुल्क में इस वर्ष से कर दी गई है, जिससे वर्ष दो हज़ार चौबीस में तीन हज़ार दो सौ रुपए जनरल और ओबीसी वर्ग के अभ्यर्थियों को देने पड़ेंगे। वहीं सोलह सौ रुपए आरक्षित वर्ग में शामिल एससी, एसटी, दिव्यांग और महिलाओं को देने होंगे। पिछले वर्ष इसी परीक्षा के लिए आवेदन शुल्क उनतीस सौ रुपए जनरल और ओबीसी वर्ग के अभ्यर्थियों से लिए गए थे। वहीं आरक्षित वर्ग जिनकी चर्चा हमने ऊपर की है उनसे एक हज़ार चार सौ पचास रुपए लिए गए थे, लेकिन इस बार जनरल और ओबीसी वालों के लिए तीन सौ रुपए और आरक्षित वर्ग के लिए एक सौ पचास रुपए बढ़ा दिए गए हैं। बता दें कि J E A D V A C dot in पर आवेदन प्रक्रिया 21 अप्रैल से शुरू हो जाएगी। वहीं इस परीक्षा में केवल वही उम्मीदवार बैठ सकेंगे जिनका जन्म उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद हुआ होगा। हालांकि एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी के उम्मीदवारों को उम्र सीमा में पाँच साल की छूट मिली है। साथ ही उम्मीदवार ध्यान रखें कि परीक्षा देने की अनुमति लगातार दो साल में उन्हें दो बार ही मिलेगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कहाँ में सीओपी अट्ठाईस समिट 2023 का आयोजन किया गया है? Option A Dubai, option B Singapore, option C Kuwait, option D Delhi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दुबई। अगला सवाल, हाल ही में एक दिसंबर को क्या मनाया गया है? ऑप्शन ए विश्व रेबीज दिवस, ऑप्शन बी विश्व एचआईवी दिवस, ऑप्शन सी विश्व एड्स दिवस, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी विश्व एचआईवी दिवस। अगला सवाल, हाल ही में तेरहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने अपने नाम किया है? Option A Haryana, option B Chandigarh, option C Punjab, option D Patna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पंजाब। अगला सवाल, Bihar को इसका नाम कैसे मिला? ऑप्शन ए क्योंकि यह महावीर की कार्यस्थली थी, ऑप्शन बी क्योंकि यह गौतम Buddha की कार्यस्थली थी, ऑप्शन सी अधिक बौद्ध विहारों के कारण, ऑप्शन डी क्योंकि यहाँ Bihar शरीफ स्थित है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अधिक बौद्ध विहारों के कारण। अगला सवाल, Bihar में सबसे बड़ा पशु मेला कौन सा लगता है? ऑप्शन ए vaishali मेला, ऑप्शन बी मलमास मेला, ऑप्शन सी सोनपुर मेला, ऑप्शन डी विष्णु मेला। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सोनपुर मेला। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल को आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रामचंद्र सिंह, विवेक मिश्रा, गोनर शर्मा, सभ्या झा, मोहम्मद सकीर हुसैन, नुनू गोलू कुमार, राजकिशोर महतो, प्रभात कुमार, अखिलेश यादव, सदुल्लाह पलवी, कुमार कौशल सिंह, धर्मेंद्र कुमार, मोहम्मद असलम, रविशंकर, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज में किस खिलाड़ी का प्रदर्शन सबसे अच्छा रहा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देखना चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।